नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 मार्च गुरुवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की ओर से 60 किलोमीटर के दायरे में आ रहे दो टोल में से एक को हटाने की घोषणा भले ही कर दी हो, लेकिन इसको लेकर अभी तक कोई केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय ने गाइडलाइन जारी नहीं की है। साथ ही अभी इसके बारे में भी कुछ पता नहीं है कि इसका फायदा उस रोड से गुजरने वाले वाहन चालकों को मिलेगा या नहीं, क्योंकि राजस्थान में कई ऐसी जगह है जहां 60 किलोमीटर के दायरे में एक ही सड़क पर दो या तीन जगह टोल बूथ आ रहे हैं और वे अलग अलग कंपनियों के हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का करीब साढ़े चार माह पश्चात अपने गृहनगर जोधपुर आने का कार्यक्रम बन रहा है। गहलोत के 25 मार्च की शाम जोधपुर पहुंचने का कार्यक्रम है। 26 मार्च को वे बीएसएफ की पासिंग आउट परेड समारोह में भागीदारी निभाएंगे। जोधपुर जिला प्रशासन ने मुख्यमंत्री की यात्रा को लेकर तैयारियां शुरू कर दी है। हालांकि औपचारिक रूप से कार्यक्रम घोषित नहीं किया गया है। बाड़मेर में मौसम एक बार फिर बदल गया है। पारा बीते कुछ दिनों से गिरता जा रहा है। लगातार पारा गिरने से गर्मी से लोगों को राहत मिली है। दिन का तापमान 38 डिग्री के पास पहुंच गया है तो रात का पारा गिरकर 23 डिग्री पहुंच गया है। रात के समय में तेज हवा के चलते गर्मी का असर कम हो जाता है। गुरुवार को भी हवा और बादलों की वजह से गर्मी का असर कम नजर आया। मौसम विभाग की माने तो तापमान आगामी कुछ दिनों में स्थिर रहने की संभावना है। जोधपुर पुलिस ने एक शातिर चैन स्नेचर को गिरफ्तार किया है। चैन स्नेचर जोधपुर शहर में पंद्रह स्थानों पर लोगों के गले से चेन लूट चुका था। पुलिस ने करीब एक हजार सीसीटीवी फुटेज खंगालने के बाद इसकी पहचान की है। पकड़े जाने के डर से आरोपी जोधपुर से भाग निकला। पुलिस ने बिहार से वापस लौटते समय मेड़ता पर इसे घेर लिया, लेकिन ये भाग निकला। करीब तीन किलोमीटर तक पीछा कर आखिरकार पुलिस ने उसे दबोच लिया। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के बारहवीं के एग्जाम की शुरुआत गुरुवार से हो गई। पहले दिन साइकोलॉजी का पेपर हो रहा है। इसके लिए बोर्ड कार्यालय में बोर्ड प्रशासक लक्ष्मी नारायण मंत्री सहित अधिकारियों ने पूजा अर्चना कर शुरुआत की। इसके बाद बोर्ड कार्यालय की कंट्रोल रूम और सीसीटीवी व्यवस्थाओं का जायजा लिया। सीनियर सेकेंडरी का एग्जाम 20 अप्रैल को समाप्त होगा। सेकेंडरी और प्रवेशिका परीक्षाएं इकतीस मार्च से प्रारंभ होंगी। एसीबी टीम जयपुर ने गुरुवार सुबह पंद्रह हजार रुपए की घूस लेते एक सरपंच को रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। चाकसू पंचायत समिति क्षेत्र के सरपंच मोहेश बलाई ने एक बीपीएल परिवार से आवासीय पट्टा देने के एवज में एक लाख रुपए की घूस मांगी थी। पीड़ित बीपीएल पूर्व में सत्तर हजार रुपए आरोपी सरपंच मुकेश को दे भी चुका था, लेकिन उसके बाद भी सरपंच पंद्रह हजार रुपए की और डिमांड कर रहा था। यही नहीं, सरपंच कई बार पीड़ित के साथ पैसों को लेकर अभद्रता भी कर चुका था। प्रदेश में दिनों दिन बढ़ते पेट्रोल, डीजल और गैस के दामों के विरोध में आज जयपुर कलेक्ट्रेट सर्किल पर कांग्रेस का प्रदर्शन हुआ। इस दौरान कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री का पुतला फूंका। धरने का नेतृत्व खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने किया। प्रताप सिंह ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि महंगाई दिनों दिन बढ़ती जा रही है। केंद्र सरकार इस पर लगाम लगाने में विफल रही है। पीएम ने कई वादे किए थे, लेकिन फलीभूत एक भी नहीं हो सका है।
सिरोही जिला मुख्यालय स्थित शीतला माता मंदिर में गुरुवार तड़के चार बजकर तैंतीस मिनट से ही श्रद्धालुओं का आना शुरू हो गया। मंदिर में जिला मुख्यालय सहित आसपास के गांव से पहुंचे सैकड़ों श्रद्धालुओं ने दर्शन लाभ लिया और खुशहाली की कामना की। श्रद्धालुओं ने एक दिन पूर्व बनाए गए भोजन का भोग लगाया और प्रसाद के रूप में ग्रहण किया। शीतला माता मंदिर में शुभ मुहूर्त सुबह चार बजकर तैंतीस मिनट से श्रद्धालुओं का आवागमन शुरू हो गया। डूंगरपुर का रसद विभाग 942 सरकारी कार्मिकों पर मामला दर्ज कराएगा। इन कर्मचारियों ने गरीब बनकर खाद्य सुरक्षा योजना में फर्जी तरीके से राशन उठाया था। विभाग ने इन पर बकाया राशि निकाली, लेकिन बार बार निर्देश के बावजूद ये पैसे जमा नहीं करा रहे हैं। डूंगरपुर जिले में 3622 सरकारी कर्मचारियों ने गरीब बनकर फर्जी तरीके से राशन उठा लिया। ऑनलाइन डेटा से गड़बड़ी पकड़ में आने के बाद रसद विभाग ने जिले में 2642 सरकारी कर्मचारियों से वसूली निकाली। अभी 942 कर्मचारियों से वसूली शेष है। बूंदी जिले के केशवरायपाटन के रोटेदा में गवर्नमेंट सीनियर स्कूल में इन दिनों अव्यवस्थाओं का आलम है। स्कूल प्रशासन की लापरवाही से परिसर में आवारा पशुओं का जमावड़ा रहता है। कई जगह मृत जानवरों के अवशेष पड़े हैं। बच्चों के लिए बने टॉयलेट में भी गंदगी का अंबार लगा रहता है। ऐसे में यहाँ पढ़ाई के लिए आने वाले बच्चों में संक्रमण फैलने का अंदेशा रहता है। स्कूल परिसर में लगा हैंडपंप कई महीनों से बंद पड़ा है। बारां जिले में एक बार फिर से मौसम में बदलाव आया है। गुरुवार को सुबह से ही आसमान में बादलों की आवाजाही बढ़ गई है। ऐसे में बारिश की संभावना बनती दिख रही है। बारिश की संभावना के चलते किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें खिंची हुई है। गौरतलब है कि इन दिनों गेहूं और सरसों की फसल की कटाई हो रही है। किसानों की फसल खेतों में कटी हुई पड़ी है। वहीं मंडी में भी किसान जीन्स पहुंचा रहे हैं। पर्यटन नगरी जैसलमेर में गर्मियों में पर्यटक कम आते हैं। यहां तक कि स्पाइस जेट की दिल्ली और जयपुर की हवाई उड़ान 27 मार्च से बंद हो रही है। ऐसे में विमानन कंपनी ने अपना समर शेड्यूल देकर जैसलमेर को तीन शहरों से जोड़ने की खुशखबरी दे डाली है। समर शेड्यूल के अनुसार जैसलमेर को गर्मियों में उदयपुर, अहमदाबाद और बीकानेर से जोड़ने की तैयारी है। इस खुशखबरी से जैसलमेर के पर्यटन व्यवसायियों के साथ साथ यहाँ के स्थानीय निवासियों में भी खुशी की लहर है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।